Hello friends, welcome on my YouTube channel the mobile setting. जब आप एक न्यू स्मार्टफोन खरीद कर लाते हैं तो उसमें बहुत सारी एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल्ड होती हैं जो आपके काम की होती हैं, लेकिन उसके अलावा भी न जाने कितनी सारी एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे कि सोशल मीडिया की application, learning application, banking application या शॉपिंग एप्लीकेशन या फिर गवर्नमेंट वर्क एप्लीकेशन, जो कि बहुत ही सेंसिटिव और बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए होती हैं। और आप ये सोचिएगा, यदि आपका मोबाइल किसी ऐसे इंसान के हाथ में लग जाए जो वो सारी एप्लीकेशन को यूज कर ले या मिस यूज कर ले, तो हो सकता है आपकी जॉब चली जाए या आपको वार्निंग लेटर मिल जाए, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको किसी इंसान के सामने या फिर फैमिली के सामने शर्मसार होना पड़े, या आपके अकाउंट को बिल्कुल खाली कर दे। ऐसा भी हो सकता है। इन सारी चीजों को फेस करने से बचने के लिए स्मार्टफोन के अंदर एक ऑप्शन दिया गया है, APP Hide. जी हाँ, आप अपने मोबाइल में एप्लीकेशन जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है उनको आप हाइड कर सकते हैं और उसके लिए अलग से पासकोड आप जनरेट कर सकते हैं। ये सारे फीचर्स मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। मेरे पास है Reno6 Pro और Reno6 के अंदर मैं आज आपको बताऊंगा कि एप्लीकेशन को कैसे हाइड करें और कैसे आप अपनी सारी चीजों को सिक्योर कर सकते हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं और उसे कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे अनहाइड कर सकते हैं यदि बैकग्राउंड में भी आपका कोई एप्लीकेशन ना दिखाई दे, यानी कि रिसेंट टास्क में भी आपकी कोई एप्लीकेशन यूज करने के बाद ना रहे। तो ये सारी ऑप्शन आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो फ्रेंड, मेरे पास है Reno6 Pro और मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल में APP Hide ऑप्शन को कैसे यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के सेटिंग आइकन पर टैप करना है। सेटिंग आइकन पर जाने के बाद सबसे पहले आप अपने मोबाइल में प्राइवेसी के ऑप्शन को आप टैप कीजिएगा। प्राइवेसी के ऑप्शन में आपको ऊपर से फर्स्ट पैरा छोड़कर सेकंड ऑप्शन आपको देखने मिल रहा है हाइड ऐप। देखिएगा, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं। यहाँ पर APP Hide का हाइड ऐप ऑप्शन मिल रहा है। जैसे आप इसे टैप करेंगे आपको सेटिंग के लिए ऑप्शन पॉपअप आएगा कि इसे आपको सेटिंग करनी है। तो जैसे आप सेटिंग के ऑप्शन पर टैप करेंगे तो आपको अपने मोबाइल में यहाँ पर पासकोड डालने के लिए ऑप्शन आएगा। तो पासकोड में भी आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के पासकोड डाल सकते हैं। देखिएगा, आप पैटर्न यूज कर सकते हैं, 4 डिजिट पासवर्ड यूज कर सकते हैं, 4 to 16 digit password use कर सकते हैं, या फिर अल्फा न्यूमेरिकल पासवर्ड आप यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इजी बनाने के लिए सबसे पहले आपका 4 डिजिट पासवर्ड यूज करूंगा। 4 डिजिट पासवर्ड में भी बहुत ही सिंपल 1 2 3 4 मैं यूज करूंगा। यूज 1 2 3 4।
उसके बाद यहाँ पर आएगा आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन। सिक्योरिटी क्वेश्चन में आप what is your teacher's name, या फिर आपके पास ऑप्शंस होते हैं कि आप what is your father name, या फिर आपके what is your school, what is your favourite restaurant, जो भी चाहें आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ पर आपको एक नाम देना है जिसे आप लंबे टाइम तक ASB मैंने यहाँ पे दिया, इसको आप एक्टिवेट कर दीजिएगा। उसके बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि आप कौन कौन सी एप्लीकेशंस को हाइड करना चाहते हैं। मैं सबसे पहले आपको ये दिखा देना चाहता हूँ कि मेरे पास जो होम स्क्रीन है यहाँ पर एक फेसबुक है, एक डेली हंट है, एक WPS का ऑप्शन है। ये तीन एप्लीकेशन मैं अपनी हाइड करना चाहता हूँ। मैं सेम जगह पर पहुंच गया और यहाँ पर मैंने APP Hide का ऑप्शन चूज किया और मैंने अपना पासवर्ड एंटर किया और मैंने अब यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन को हाइड करने के लिए यहाँ पर जो ऑप्शन आ रहा है इसको आपको ऑन करना है। जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे तो आपको एक एक्सेस कोड, जो कि आप एक्सेस करने के लिए कोड जनरेट करते हैं, उसकी सेटिंग आपको करनी पड़ेगी। और उसकी सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पे ऑप्शन दिया गया है कि #1234#, यानी कि 1 से लेके 16 डिजिट तक आप कोई भी पासवर्ड यहाँ पर रख सकते हैं, लेकिन दोनों साइड हैश होना चाहिए। मैंने यहाँ पर हैश एंटर किया। उसके बाद जो मैं पासवर्ड रखना चाह रहा हूं मैं 7860 और उसके बाद फिर से हैश मैंने यूज किया। उसके बाद मैंने इसे प्रोटेक्टेड कर दिया है। अब इन्होंने यहाँ पर एक ट्यूटोरियल दिया है कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल में एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। डन का ऑप्शन किया। मैं दो एप्लीकेशन और हाइड कर देता हूँ। सबसे पहले अपनी फेसबुक को हाइड करना चाहूंगा। उसके अलावा मैंने जैसे आपसे कहा कि WPS को हाइड करना चाह रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर मेरे पास WPS का ऑप्शन है, इसको भी मैं हाइड कर देता हूँ। तीन एप्लीकेशन मैंने हाइड कर दी हैं जो कि मेरे होम पेज पे अब नहीं रही है। अब उसे आप देखेंगे कैसे, उसके लिए आपको अपने मोबाइल के जो जहां पर आप डायल करते हैं डायलर को ऑन करना है और उसके अंदर #7860, उसके बाद हैश, जो कि मैंने पहले जो पासकोड सेट किया है वही आपको एंटर करना है। जैसे मैंने यहाँ पर हैश दिया तो मेरी जो हिडन एप्लीकेशन है वो यहाँ पर शो होंगी। इससे आपका जब तक आप अपना पासकोड एंटर नहीं करेंगे दूसरा इंसान आपकी इन एप्लीकेशंस को यूज नहीं कर सकता है। मान लीजिएगा अभी मैंने यहाँ पर ये WPS को यूज किया, यूज करने के बाद मैंने बैक कर दिया, तो अभी यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वो बैकग्राउंड में भी शो नहीं हो रही है, क्योंकि देखिएगा आप यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है डायलर का और मैंने अभी रिसेंटली यूज किया था WPS। मैं एक बार और यूज करके दिखा देता हूँ। #7860#, ये मेरी एप्लीकेशन है। मैंने डेली हंट यूज़ किया, डेली हंट में मैंने अपनी न्यूज़ जो मुझे रीड करनी थी, उसके बाद मैंने इसे बैक कर दिया, तो जो बैकग्राउंड एप्लीकेशन है वहां पर भी ये शो नहीं करेगा। इसकी भी आप सेटिंग कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सेटिंग आइकन पर जाना है। उसके बाद आप अपनी प्राइवेसी मेंटेन करना चाहते हैं, उसमें APP Hide का ऑप्शन है, जो आपने पासकोड सेट किया था वो आपको एंटर करना है। और उसके बाद यहाँ पर कुछ सेटिंग्स दी गई हैं, तो सेटिंग के अंदर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि चेंज पासकोड, यदि आप पासकोड को चेंज करना चाहते हैं तो चेंज भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। मैं चेंज कर लेता हूँ 0001#।
मैंने ये पासकोड चेंज किया और जैसे ही चेंज किया उसके बाद ऑटोमेटिक वो सेट हो जाएगा। वो आपको ट्यूटोरियल देगा, 3 सेकंड तक यहाँ पर नंबरिंग चलेगी और उसके बाद यहाँ आप इसे डन कर दीजिएगा, तो आपका ये पासकोड भी चेंज हो गया है। पासकोड चेंज होने के बाद जैसे कि मैंने आपसे कहा कि आप रिसेंट टास्क में अपनी एप्लीकेशन को दिखाना चाहते हैं या नहीं दिखाना चाहते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। उसकी सेटिंग के लिए आप जैसे कि आपने तीनों एप्लीकेशन हाइड कर दी हैं, मैंने WPS पे क्लिक किया तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है हाइड इन रिसेंट टास्क। यदि आप इसे एक्टिवेट नहीं करेंगे, तो आपके मोबाइल में जब आप WPS को यूज़ कर चुके होंगे, जैसे कि मैंने WPS को यूज़ किया और उसके बाद यूज़ करने के बाद मैं उसे रिसेंट टास्क में जब जाऊंगा तो मुझे रिसेंट टास्क में वहां पर वो शो करेगा। यदि आप उस ऑप्शन को यूज़ कर एक्टिवेट कर देंगे, मैं एक बार दोबारा से APP Hide कर लेता हूँ, ये जो ऑप्शन है आपको बार बार ही अनलॉक करना पड़ेगा। यदि मैं इसको कर लेता हूँ तो आपका मोबाइल जो रिसेंट टास्क होगा वहां पर भी आपकी जो एप्लीकेशन है वो शो नहीं करेगी। और ऐसा भी नहीं है कि आप चाहते हैं कि आपने मोबाइल में एप्लीकेशन को हाइड किया हुआ है और कंटिन्यूसली उस पर नोटिफिकेशन आ रहे हैं। आप यदि अपने अकॉर्डिंग नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को ऑन ना करें, और यदि आप नोटिफिकेशन नहीं चाहते हैं, आपने जो भी एप्लीकेशन हाइड की हुई है उस पर नोटिफिकेशन भी हाइड हो जाए, तो आप सिंपली इस ऑप्शन को ऑन कीजिएगा। सिर्फ उन्हीं एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन क्लोज होंगे जो आपने हाइड की हुई हैं। इसके अलावा किसी भी एप्लीकेशन का जो लाइव नोटिफिकेशन होगा, जो भी आपने हाइड नहीं की हुई है, वो कंटिन्यूसली आपके मोबाइल में आती रहेंगे। इस तरीके से आप हाइड कर सकते हो। और अनहाइड करने के लिए भी आपको सेम प्राइवेसी के ऑप्शन पे जाना है, APP Hide, यहाँ पर आप अपना पासवर्ड एंटर करेंगे। जो एप्लीकेशन अनहाइड करना चाहते हैं उन्हें आप अनहाइड कर दीजिएगा सिंपली। उसके बाद आपके मोबाइल में जो एप्लीकेशन है वो सबसे लास्ट में जो पेज होगा वहां पर आ जाएंगी। ये देखिएगा तीनों एप्लीकेशन मेरी यहाँ आ गई हैं। इस तरीके से आप अपनी प्राइवेट एप्लीकेशंस को हाइड कर सकते हैं और अपने डेटा को सिक्योर कर सकते हैं।
तो फ्रेंड, एप्लीकेशन हाइड करने के ऑप्शन को जानने के बाद आप अपनी कोई ना कोई एप्लीकेशन को जरूर हाइड करेंगे, चाहे वो सोशल मीडिया से रिलेटेड हो, आपकी बैंकिंग एप्लीकेशन हो, शॉपिंग एप्लीकेशन हो, जिसका मिसयूज कोई भी इंसान ना कर सके बिना आपके पासवर्ड एंटर किए हुए। I hope ये वीडियो आपको बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगी होगी। ऐसी बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मेरे चैनल पर दी गई हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें यदि आप नोटिफिकेशन लेटेस्ट अपडेट चाहते हैं तब। Thank you so much, have a nice day.